ताइवान और चीन के बीच तनाव गहराता जा रहा है जिससे दोनों देशों के बीच जंग भड़कने की आशन का तेज भुच्छ दी है। ताइवान की रास्टपती तिसाई इंग वेन ने ट्विट करके कहा कि ताइवान की वाई सेना किसी को धंकी नहीं देती है और नहीं सेने उपसावे की कारवाई करती है। चीन कई दिशाओं से ताइवान की खिलाफ वाईटर जेट और बम वर्शक विमान भेज रहा है। इससे पूरे साउथ चाइना सी में तनाव काफी बढ़ गया है। चीन की इस हरकत पर ताइवान की राष्टपती ने कहा कि चीन जान बूच कर पूरवी एशिया में तनाव बढ़ गाने में लगा हुआ है। पिसाई इंग विन ने कहा कि ताइवान स्ट्रेट ही नहीं बलकि हम इस पूरे इलागे की इस्तिती को देख रहे हैं। चीन की हारिय सेन कारवाई स्पस्ट रूट से ताकत के बल पर धंकी है। ये उसके मौके और सेन धंकी का हिस्सा है। चीन और ताइवान के संबत हाल के तुनों में सबसे खराब दोर से गुज़र रहे हैं। अमेरिकी उब्विदेश मंत्रे कीट क्रेच के ताइवान पहुचने से चीन और भगा हुआ है। चीन के सरकारी मीडिया ग्लोबल टाइम्स ने कहा कि चीनी सीना के विमान चारो दिशाओं से ताइवान में खुस रहे हैं। हर बार अमेरिका के वरिष्ट रदिकारी ताइवान का दोरा कर रहे हैं। ये चीन की वन चाइना पॉलिसी की खिलाफत है। अकबार ने अमेरिका को चितावनी देते हुए लिखा है कि उसे आग से खेलना बंद कर देना चाहिए। निश्चित रूट से सही होंगे। अमेरिका से क्यों चिड़ रहा है चीन। चीन और अमेरिका के बीच साउथ चैना सी को लेकर विवाद चारी है। और अब इस बीच ताइवान का अमेरिका के साथ जाना चीन को परताश्त नहीं हो रहा। चीन की तिल मिलाहट इस कदर बढ़ गई है कि वो अब ताइवान को धमकी देने लगा है। चीन ताइवान को साफ कर देने की गीदड़ भब की दे रहा है। दरसल अमेरिका और चीन के बीच साथ चैना सी में जारी कतिरोट के बीच अमेरिकी विदेशिवे भाग के अधिकारी क्राच में यूते 17 सितंबर को ताइवान दोरे पर थे। और 18 सितंबर को ताइवान की राष्टपती तेसाई इंक के साथ जिनर में हिस्सा लिया था। इसी से नाराज चीन ने ग्लोबल टाइन्स में लिखा है कि वहां की राष्टपती को इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। बता दें कि चीन शनिवार को भी अपने 19 वाइटर्स जेट को ताइवान एर स्पेस में भेज कर वहां की सरकार को जरानी की कोशिश कर रहा था। चीन ताइवान को अपने देश का हिस्सा मानता है जिपकी ताइवान खुद को एक स्वतंतर देश मानता है।